हेलो, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। दोस्तों, जब आप इंग्लिश बोलने की कोशिश करते हैं तो कई बार आप बोलते बोलते इसलिए अटक जाते हो कि आपको कई वर्ड्स की सही प्रोनाउंसिएशन नहीं पता होती। और यही समस्या आती है जब आप इंग्लिश लिखने की कोशिश करते हो, क्योंकि आपको सही से स्पेलिंग नहीं आती। इन दिक्कतों को दूर करने के लिए आप सभी को english reading की प्रैक्टिस करनी चाहिए, जिससे आपको सही प्रोनाउंसिएशन का भी पता चले और आपको स्पेलिंग्स की नॉलेज भी हो। तो इन दोनों दिक्कतों को दूर करने के लिए आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं ट्रांसलेशन के थ्रू इस पूरी इंग्लिश की कहानी का वर्ड बाय वर्ड हिंदी में ट्रांसलेशन। तो शुरू करते हैं आज की ये इंटरेस्टिंग कहानी, थ्री एस्पायरिंग रॉयल एडवाइजर्स। तो तीन आकांक्षी यानी इच्छा रखने वाले, किस चीज़ की? रॉयल यानी कि शाही, एडवाइजर्स यानी कि सलाहकार। तो तीन ऐसे आकांक्षित यानी इच्छा रखने वाले जो क्या बनना चाहते थे? शाही सलाहकार। वन डे, एक दिन, when Akbar was in the court, जब अकबर कहाँ थे? वॉज का मतलब थे, इन द कोर्ट यानी कि दरबार में थे। तो दोस्तों ये जो हमारा सेंटेंस है ये है सिंपल पास्ट टेंस, जहां सब्जेक्ट के साथ वॉज या वर आता है और फिर बाद में ऑब्जेक्ट आता है। ये क्या कर रहे थे? Discussing something very important with all his courtiers. तो डिस्कसिंग का मतलब होता है दोस्तों कि ये विचार विमर्श कर रहे थे समथिंग यानी कि किसी विषय पर जो क्या था, वेरी इंपॉर्टेंट यानी कि बहुत ही महत्वपूर्ण था। और ये महत्वपूर्ण विचार विमर्श किसके साथ हो रहा था? विद ऑल हिज कोर्टियर्स यानी कि हिज मतलब उनका, तो किन के? अकबर के जो कोर्टियर्स यानी जो दरबारी थे उन सभी के साथ ये महत्वपूर्ण विचार विमर्श हो रहा था। एंड और मिनिस्टर्स और मंत्रियों के साथ। अ गार्ड केम, तो एक सुरक्षाकर्मी केम यानी कि वो आया था। तो दोस्तों ये कम की सेकंड फॉर्म है, तो ये भी हमारा क्या बनता है? सिंपल पास्ट टेंस, जहां पर सब्जेक्ट के साथ वर्ब की सेकंड फॉर्म आती है वो हमारा होता है सिंपल पास्ट टेंस। और यहाँ पर ये जो वॉज है ये मेन वर्ब है, इसीलिए ये सेंटेंस हमारा स्टेटिक फॉर्म का बनता है, यानी कोई एक्शन नहीं हो रहा है। और जहाँ पर कोई एक्शन होता है वहाँ पर जो वर्ब होती है एक्शन वाली उसका सेकंड फॉर्म आता है। तो आपको ये डिफरेंस ध्यान रखना चाहिए। एंड सेड, और उस सुरक्षाकर्मी ने आकर क्या कहा था? इन्वर्टेड कॉमास। तो दोस्तों इन्वर्टेड कॉमास का मतलब होता है जैसी बात बीते हुए समय में बोली गई थी वैसी की वैसी ही वो डायलॉग यानी कि कही हुई बात यहाँ पर बता दी गई है इन्वर्टेड कॉमास के अंदर। तो उसने क्या कहा था आकर, माय लॉर्ड, मेरे मालिक, three man outside are waiting to meet you, कि तीन आदमी बाहर आर वेटिंग, वो इंतज़ार कर रहे हैं, किस बात का? टू मीट यू, यानी कि आपसे मिलने का। तो दोस्तों इज एम आर के साथ अगर किसी भी वर्ब के साथ I N G आपको दिखाई दे तो वो हमारा होता है प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस, यानी कि वर्तमान काल में कोई काम हो रहा है। तो वो बता रहा था कि तीन आदमी आपसे मिलने के लिए बाहर इंतज़ार कर रहे हैं। Should I send them in, should यानी कि चाहिए, क्या करना चाहिए, क्या मुझे देम यानी कि उनको, सेंड यानी कि भेजना चाहिए, इन यानी कि अंदर। तो महाराज से आज्ञा ले रहा था। Next para, Akbar asked the guard, तो अकबर ने पूछा था उस सुरक्षाकर्मी से, what is the matter with them, कि भाई उनका मुद्दा क्या है। तो जब भी कोई आता था मिलने राजा से तो पूछा जाता है ना कि भाई मैटर क्या है, मुद्दा क्या है, वो मिलना क्यों चाहते हैं। आर दे इन ट्रबल, क्या वो किसी मुसीबत में हैं, और in dispute with one another, या उनका डिस्प्यूट है यानी कि झगड़ा है, विद वन अनदर यानी कि एक दूसरे के साथ। द गार्ड रिप्लाइड, तो अब उस गार्ड ने रिप्लाइड, तो दोस्तों रिप्लाई का मतलब होता है उत्तर देना यानी कि जवाब देना। तो सुरक्षाकर्मी ने जवाब दिया, नो लॉर्ड, नहीं मालिक, they seek to be royal advisers. तो दोस्तों सीक का मतलब होता है या तो आप खोजने के लिए इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, या आपकी कोई चाहत होती है, कोई इच्छा होती है, उसके लिए भी हम सीक का इस्तेमाल करते हैं। तो ये सुरक्षाकर्मी बता रहा है कि वे जो लोग हैं वे सीक टू बी यानी कि वो बनना चाहते हैं क्या, रॉयल एडवाइजर्स यानी कि वो शाही सलाहकार बनना चाहते हैं। अकबर वॉज सरप्राइज, तो अकबर क्या हो गए थे, वो सरप्राइज्ड यानी कि वो हैरान हो गए थे, and amused at the same time, और उसी समय वो क्या थे, अम्यूज्ड यानी कि वो खुश भी थे। तो ये खबर सुनकर अकबर क्या थे, हैरान भी थे और खुश भी थे उसी समय। अकबर न्यू, अकबर जानते थे, हाउ टू यानी कि कैसे करना चाहिए, क्या, टेस्ट अ पर्सन्स विट यानी कि एक इंसान की जो बुद्धि है उसकी परीक्षा यानी उसको कैसे परखा जा सकता है, एंड जज हिम अकॉर्डिंगली, और उसी के अनुसार उसे क्या किया जाए, उसे जज किया जाए यानी कि उसे जांचा जाए। तो वो कैसा आदमी निकलता है उसी के हिसाब से उसको जांचा जाए। सो इसलिए he told the guard to let, तो इसीलिए उन्होंने टोल्ड, तो दोस्तों ये टेल की सेकंड फॉर्म है, तो ये भी हमारा सिंपल पास्ट टेंस बन गया है। तो उन्होंने क्या कहा, उन्होंने बोला उस सुरक्षाकर्मी को क्या करने के लिए, टू लेट, तो दोस्तों लेट का मतलब होता है अलाउ करना, यानी कि आज्ञा दे देना या करने देना। तो करने के लिए क्या, those three aspiring royal advisers in, यानी कि उन तीन जो आकांक्षी, जो क्या बनना चाहते थे, शाही सलाहकार बनना चाहते थे, उनको क्या करने के लिए अलाउ कर दिया, इन यानी कि अंदर आने के लिए बोल दिया गया था। When they appeared before the emperor, तो जब वो तीन आदमी जो थे वो अपीयर यानी कि वो उपस्थित हुए थे सामने, किसके सामने, सम्राट के सामने। दे एक्सप्रेस्ड, और उन्होंने क्या जताया था, हाउ ऑनर्ड दे वर, कि वो कितने क्या थे, ऑनर्ड यानी कि सम्मानित थे, वो गर्वित थे क्या होने पर, टू बी स्टैंडिंग यानी कि खड़े होने पर, कहाँ खड़े होने पर भाई, इन फ्रंट ऑफ यानी कि सामने, सच यानी कि ऐसे, अ ग्रेट मैन यानी कि महान आदमी के सामने। तो सम्राट को बता रहे थे कि भाई हम बहुत सम्मानित महसूस कर रहे हैं आपके सामने खड़े होने पर। एंड ऑल्सो दैट, और ये भी कि they aspire to hold important positions in the royal court, और ये भी उन्होंने क्या किया, एस्पायर्ड, उन्होंने इच्छा जताई थी क्या करने की, टू होल्ड यानी कि संभालने की। वो क्या संभालना चाहते थे, एस्पायर यानी कि उनकी इच्छा थी संभालने की, जरूरी जो पोजीशंस थी यानी कि जो जगह थी, कहाँ पर जो स्थान दिया जाता है, जरूरी स्थान यानी पद आप कह सकते हैं, कहाँ, रॉयल कोर्ट यानी कि शाही दरबार में। अकबर हैड सेंस्ड प्राइड, तो अकबर हैड सेंस, तो दोस्तों हैड के साथ अगर वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है तो वो बन जाता है हमारा पास्ट परफेक्ट टेंस, यानी कि एक काम होने से पहले भूतकाल में कोई और काम हो चुका हो उसके लिए आता है पास्ट परफेक्ट टेंस। तो उनके ये बताने से पहले ही अकबर क्या कर चुके थे, सेंस्ड यानी कि महसूस कर चुके थे, प्राइड यानी कि गर्व, and over confidence in them, और जो अति उत्साह होता है उनके अंदर, वो अकबर ने महसूस कर लिया था कि एक तरह से उनमें क्या था, गर्व था, यानी कि एक तरह से घमंड था कि भाई हम बहुत चतुर हैं, बहुत ज़्यादा उनमें आत्मविश्वास था, ज़रूरत से ज़्यादा आत्मविश्वास को बोला जाता है over confidence. Next page, so इसलिए ही डिसाइडेड, तो अकबर ने फैसला किया था टू गिव देम यानी कि उनको देने का, क्या देने का, अ टास्क यानी कि एक काम देने का, या आप इसको एक तरह से चुनौती भी कह सकते हैं। He said, और अकबर ने क्या कहा था, जेंटलमैन, महानुभावों, आई सी, मैं समझता हूँ, यू विश टू, आप करना चाहते हो या आपकी इच्छा है क्या करने की, टू होल्ड इम्पोर्टेंट पोजीशंस, यानी कि संभालने की जो ज़रूरी जो जगह है, जो स्थान या पद हैं, कहाँ, इन द रॉयल कोर्ट, यानी कि शाही दरबार में। तो अकबर कहते हैं कि भाई मैं समझ गया तुम्हारी बातें, हाउएवर फिर भी you would not be appointed, कि तुम्हें नहीं किया जाएगा क्या, अपॉइंट करना यानी कि नियुक्त करना, कि तुम्हें नियुक्त नहीं किया जाएगा टू इम्पॉर्टेंट पोजीशंस, तो ये जो ज़रूरी जो पद हैं on the basis of your aspiration, यानी कि जो तुम्हारी इच्छा है उसके बेसिस पर, यानी कि उसके दम पर तो आपको ये जो ज़रूरी पद हैं उन पर नियुक्त नहीं किया जाएगा। You all will have to, कि तुम सभी को, विल हैव टू का मतलब होता है दोस्तों कि करना होगा, तो तुम सबको क्या करना होगा, टेक अ चैलेंज, यानी कि एक चुनौती तुम सबको करनी होगी, एंड सक्सीड इन इट, और उसमें सफलता पानी होगी। तो अकबर ने कह दिया कि भाई ऐसे तो मैं तुम्हें ज़रूरी पद दे नहीं सकता शाही दरबार में, तो तुम सबको एक चुनौती मिलेगी और उसमें तुम्हें सफल होना होगा। नाउ अब टेक दिस सिल्क क्लोथ, तो ये लो, क्या लो, सिल्क क्लोथ यानी कि रेशम का कपड़ा लो, and cover me entirely with it, और कवर कर दो यानी कि ढक दो मुझे, एंटायरली यानी कि पूरी तरीके से, विद इट यानी कि इस रेशम के कपड़े के साथ। रिमेंबर दैट, और याद रहे कि the cloth should cover me entirely, कि ये जो कपड़ा है शुड कवर, ये करना चाहिए मुझे, ढकना चाहिए, मी यानी कि मुझे, एंटायरली यानी कि पूरे तरीके से। तो अकबर ने ये चुनौती दे दी थी क्योंकि बीरबल के साथ रह के अकबर को इतना तो पता चल ही गया था। The three man thought that, तो उन तीनों आदमियों ने सोचा था कि it would be an easy task, कि ये क्या होगा, ये एक आसान चुनौती होगी। So all of them stepped ahead with confidence, इसलिए ऑल ऑफ देम यानी सभी के सभी, स्टेप्ड अहेड यानी कि वो आगे बढ़ गए थे, यानी कि उन्होंने स्वीकार कर लिया था इस चुनौती को, विद कॉन्फिडेंस यानी कि विश्वास के साथ। द फर्स्ट वन ट्राइड, तो पहले वाले ने ट्राइड यानी कि कोशिश की थी, कवरिंग द स्टैंडिंग एम्परर यानी कि ढकने की, जो खड़े हुए सम्राट थे, सम्राट जो खड़े थे उनको ढकने की पहले वाले ने कोशिश की थी, विद द क्लोथ यानी कि कपड़े के साथ, एंड फाउंड आउट दैट, और उसने ये पाया था कि the cloth was somewhat shorter, कि ये जो कपड़ा था वो क्या था, समवॉट यानी कि कुछ हद तक, शॉर्टर यानी कि वो छोटा था। ही ट्राइड टू, उसने कोशिश की क्या करने की, स्ट्रेच यानी कि खींचने की, द क्लॉथ उस कपड़े को, टू सक्सीड कामयाब होने के लिए, सफलता पाने के लिए, but it did not help लेकिन इससे कोई मदद नहीं मिली थी। देन तब, द सेकंड मैन केम, तब जो दूसरा आदमी था वो आया था। He also tried every trick, तो उसने भी क्या किया, ट्राइड कोशिश की थी, एवरी ट्रिक यानी हर तरह की चाल या तरकीब उसने कोशिश की थी। बट ऑल हिज एफर्ट्स, लेकिन सभी के सभी, हिज यानी कि उसकी, एफर्ट्स यानी कि जो कोशिशें थी, प्रूव्ड वो साबित हुई थी, कैसी, to be an exercise in futility. तो दोस्तों फ्यूटिलिटी का मतलब होता है व्यर्थ। एक्सरसाइज यानी कि जो भी ये प्रयोग था उसका साबित क्या हो गया था, वो हो गया था व्यर्थ साबित हो गया था। And the third one try to put in some strategy, तो तीसरे वाले ने भी पुट इन यानी कि लगाया, क्या, सम स्ट्रेटजी यानी कि कुछ रणनीति उसने लगाई थी, इन ऑर्डर टू यानी कि करने के लिए, कवर अकबर यानी अकबर को ढकने के लिए उसने भी क्या किया था, उसने कोशिश की थी कुछ रणनीति लगाने की, बट लेकिन he also failed with utter disappointment, लेकिन वो भी क्या हो गया था, फेल हो गया था, यानी कि वो भी हार गया था, असफल हो गया था। किस चीज़ के साथ, विद अटर डिसअपॉइंटमेंट यानी कि बहुत ज़्यादा निराशा के साथ। तो तीनों के तीनों यहाँ फेल हो गए थे। नेक्स्ट पेज, देन तब अकबर कॉल्ड बीरबल, अकबर ने बीरबल को कॉल किया था यानी बुलाया था, एंड आस्क्ड हिम और उससे यानी कि बीरबल से कहा था क्या करने के लिए, to do the same task वही काम करने के लिए। बीरबल केम, बीरबल आए थे, and asked the emperor to sit on his throne, और उन्होंने क्या कहा था, सम्राट से टू सिट यानी बैठने के लिए, ऑन हिज थ्रोन यानी कि अपने सिंहासन पर। थ्रोन का मतलब होता है दोस्तों सिंहासन। तो जैसा कि आप देख सकते हैं बीरबल आ गए हैं और अकबर को उन्होंने उनके सिंहासन पर बिठा दिया है। ही सेड, और बीरबल ने क्या कहा, your majesty Maharaj, you should not be standing, कि आपको नहीं होना चाहिए क्या, स्टैंडिंग यानी कि आपको खड़ा नहीं होना चाहिए, when all of us are sitting, जब हम सभी क्या कर रहे हैं, आर सिटिंग यानी कि बैठे हुए हैं। I request you to sit down, मैं रिक्वेस्ट यानी कि प्रार्थना करता हूँ, गुजारिश करता हूँ आपसे क्या करने के लिए, टू सिट डाउन यानी कि नीचे बैठने के लिए सिंहासन के ऊपर, विद ऑल कंफर्ट यानी कि पूरे आराम के साथ। अकबर सैट डाउन, अकबर बैठ गए थे, जैसा आप देख सकते हैं अकबर अपने सिंहासन पर बैठ गए थे।
And Birbal put the silk cloth on the sitting emperor, और बीरबल ने पुट यानी कि रख दिया था वो जो रेशम का कपड़ा था ऑन द सिटिंग एम्परर यानी कि बैठे हुए सम्राट के ऊपर बीरबल ने वो रेशम का कपड़ा, जैसा कि आप देख सकते हैं बीरबल रख रहे हैं यहाँ पे। कवरिंग हिम कंप्लीटली, पूरे तरीके से कवर करते हुए यानी कि उन्हें ढकते हुए। Since Akbar had sat down, चूंकि जो अकबर थे हैड सैट डाउन यानी कि वो नीचे बैठ चुके थे, सिंहासन पर बैठ चुके थे। हिज हाइट, उनका जो कद था डिक्रीज्ड यानी कि वो कम हो गया था। And he could be easily covered with the silk cloth, और ही कुड बी उन्हें किया जा सका था क्या, इजीली कवर्ड यानी कि आसानी से ढका जा सका था उन्हें विद द सिल्क क्लोथ यानी कि उस रेशम के कपड़े के साथ। Akbar said to the three man, तो अब अकबर ने उन तीन आदमियों को क्या कहा, जेंटलमैन महोदय, it is not easy to possess common sense, कि ये आसान नहीं है क्या होना, कॉमन सेंस यानी कि एक आम समझ का होना। तो दोस्तों पोजेस का मतलब होता है अगर आपके पास कोई गुण है तो आप उस गुण को पोजेस करते हैं यानी कि वो आपके अंदर है, वो आप हो। तो एक कॉमन सेंस यानी कि आम समझ का होना आसान नहीं है। आफ्टर ऑल, आखिरकार, it is not so common as we think it to be, कि जैसा हम सोचते हैं इसे यानी कि इस आम समझ को, ये इतनी भी आम नहीं है। नाउ अब यू मे हैव अंडरस्टूड, आप शायद समझ गए होंगे वाई बीरबल इज, क्यों बीरबल हैं एट दिस पोजीशन, इस पद पर, एंड यू आर नॉट, और तुम नहीं हो। The three man left the court, तो वो जो तीन आदमी थे वो दरबार से लेफ्ट यानी कि वो चले गए थे। एंड अकबर, और अकबर ने क्या किया था, हैप्पीली गिफ्टेड यानी खुशी-खुशी उपहार दिया था a bag of gold coins to Birbal, यानी कि बीरबल को एक थैला किसका, सोने के सिक्कों का खुशी-खुशी उन्होंने बीरबल को गिफ्ट कर दिया था, उपहार स्वरूप दे दिया था। तो दोस्तों आज की कहानी का मॉरल है कि common sense is not so common nowadays, कि चाहे आप कितने भी विद्वान हो लेकिन ये जो कॉमन सेंस, ये जो एक आम समझ होती है, इसका होना इतना भी साधारण, इतना भी आम नहीं है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप सब अपनी कॉमन सेंस का इस्तेमाल करेंगे, लाइक करेंगे इस वीडियो को, शेयर करेंगे अपने दोस्तों के साथ, और पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मिलता हूं आप सबसे अगली वीडियो में एक और अच्छे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and keep learning.